Lorraine, you need to come back. Is saving him worth everything you have? Because that's what may very well cost you.
आज के इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करने वाले हैं कंजरिंग 3 मूवी का, जिसका नाम है Conjuring 3 the devil made me to do it. ये मूवी अभी हाल ही में एच बी ओ मैक्स पे रिलीज़ हुई है। ये मूवी अभी तक हिंदी में रिलीज़ नहीं हुई है क्योंकि एच बी ओ मैक्स अभी तक इंटरनेशनल रिलीज़ नहीं हुआ है, वो अभी तक इंडिया में भी रिलीज़ नहीं हुआ है। ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज़ होगी इंडिया के थिएटर्स में, लेकिन अभी तक ये इंग्लिश लैंग्वेज में ही इंटरनेट पर अवेलेबल है। तो अगर आपको इस मूवी को देखना है तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज में ही इस मूवी को देखना होगा। ये मूवी असली घटना पर आधारित है। एटीज़ में एरिन जॉनसन का एक केस सामने आया था लोगों के, जिसमें उसने एक मर्डर कर दिया था, लेकिन वो मर्डर उसका कहना था कि उसने नहीं किया, वो मर्डर उससे डेविल ने करवाया था, यानी असली आरोपी डेविल था। और इसी केस के ऊपर ये मूवी बेस्ड है। वो केस पूरी तरीके से प्रूफ हो गया था कि हाँ, ये जो मर्डर हुआ है ये एक डेविल ने किया है, ये इस इंसान ने नहीं किया है। एरिन तो सिर्फ एक कठपुतली था, असली खेल तो डेविल का था, डेविल ने ही वो मर्डर किया था। और ये बात पूरी तरीके से लोगों के सामने आ गई थी, जिसके बाद दुनिया ने विश्वास किया था कि डेविल जैसी चीज़ें एक्चुअल में एग्जिस्ट करती हैं। इस मूवी के अंदर उसी एरिन की कहानी दिखाई गई है कि आखिर कैसे उसके साथ क्या क्या हुआ था, वो सब कुछ आपको इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा। इस मूवी के अंदर एड और लॉरेंस के ऊपर ये जिम्मेदारी कि उन्हें किसी भी तरह प्रूफ करना है कि ये कि जो मर्डर हुआ है ये मर्डर इस लड़के ने नहीं किया, ये मर्डर डेविल ने करवाया है। यही स्टोरी इस मूवी को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाती है। अभी तक आपने बहुत सारी गोस्ट वाली मूवीज़ देखी होंगी, हॉरर मूवीज़ देखी होंगी, लेकिन कहीं भी आपने ये नहीं देखा होगा कि ये प्रूफ करना है कोर्ट के अंदर कि ये जो मर्डर हुआ है ये एक भूत ने किया है। और ऊपर से इस मूवी के अंदर जो स्टोरी दिखाई गई है वो पूरी तरीके से रियल है, ऐसा एक्चुअल में हुआ था और इस चीज़ को प्रूफ किया गया था कोर्ट के अंदर कि ये मर्डर एक इंसान ने नहीं, एक भूत ने किया है। इस मूवी के पहले भी दो पार्ट्स आ चुके हैं, कंजरिंग 1 और कंजरिंग 2। वो दोनों मूवीज़ आपको बहुत ज़्यादा डरावनी लगेंगी इस मूवी के कंपैरिजन में, क्योंकि इस मूवी के अंदर उतने ज़्यादा हॉरर सीन्स नहीं है, उतने जंप स्केयर नहीं है, क्योंकि इस मूवी के डायरेक्टर बदल गए हैं। पहली दोनों मूवीज़ को james wan ने डायरेक्ट किया था और इस मूवी को मैकेल चैविस ने डायरेक्ट किया है। That's why आपको इस मूवी के अंदर और उन दोनों मूवीज़ के अंदर बहुत सारी डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। लेकिन उसके बाद भी ये मूवी एक काफ़ी अच्छी मूवी है। अगर आप कंजरिंग यूनिवर्स को काफ़ी समय से फॉलो कर रहे हैं, आप कंजरिंग की बहुत सारी मूवीज़ देख रहे हैं या आपने बहुत सारी हॉरर मूवीज़ देखी हैं, तो ये मूवी आपको उतना तो नहीं डराएगी, उतना एंटरटेन तो नहीं करेगी, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छी एंटरटेनिंग मूवी है। क्योंकि हम एक हॉरर मूवी से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मूवी हमें बहुत ज़्यादा डराए, लेकिन इस मूवी के अंदर उतने ज़्यादा डराने वाले सीन्स नहीं हैं कि आप बहुत ज़्यादा डरें। लेकिन अगर आप एक न्यू भी हैं, आप नई नई हॉरर मूवीज़ देख रहे हैं, तो ये मूवी आपको काफ़ी ज़्यादा डराएगी और काफ़ी पसंद भी आएगी। ये एक नॉर्मल हॉरर मूवी की तरह नहीं है, क्योंकि नॉर्मल हॉरर मूवीज़ के अंदर बहुत सारे डराने वाले सीन्स होते हैं, लेकिन इस मूवी के डायरेक्टर ने ये कोशिश की है कि वो लोगों को जितना हो सके उतनी रियलिस्टिक चीज़ें दिखाएं, जैसा एक्चुअल घटना में हुआ था उन्हीं सेम चीज़ों को इस मूवी के अंदर दिखाने की कोशिश की गई है, कुछ भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखाने की कोशिश नहीं की गई है इस मूवी के अंदर। इसलिए ये मूवी बहुत ज़्यादा रियलिटी की तरफ जाती है। मतलब इस मूवी के अंदर आपको कुछ भी बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक देखने को नहीं मिलेगा, इसी वजह से ये मूवी इतनी डरावनी भी नहीं है। पर नए लोगों के लिए ये मूवी काफ़ी अच्छी मूवी है। अगर आप नई नई हॉरर मूवीज़ देख रहे हैं तो ये मूवी आपको बहुत पसंद आएगी। लेकिन अगर आप काफ़ी समय से Conjuring के यूनिवर्स को फॉलो कर रहे हैं तब भी ये मूवी आपको ठीक ठाक पसंद आएगी। बस आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना ले जाके एक नॉर्मल एक्सपेक्टेशन के साथ इस मूवी को देखिए, आपको ये मूवी काफ़ी पसंद आएगी। अगर इस मूवी के वीएफएक्स और सीजीआई की बात करें तो बहुत अच्छे इसके अंदर वीएफएक्स और सीजीआई हैं और ओवरऑल प्रोडक्शन क्वालिटी भी बहुत अच्छी है इस मूवी की। इस मूवी का बीजीएम भी काफ़ी अच्छा और एक्टर की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है। तो अब सवाल ये उठता है कि आपको इस मूवी को देखने के लिए Conjuring की बाकी की दो मूवीज़ देखनी पड़ेंगी, तो I think आपको वो दोनों मूवीज़ देखने की कोई जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इस मूवी को भी देख सकते हैं, क्योंकि इस मूवी का और बाकी उन दोनों मूवीज़ का डायरेक्टली कोई कनेक्शन नहीं है। पर अगर आप उन दोनों मूवीज़ को देखना चाहें तो जरूर देखें, वो बहुत ही अमेजिंग मूवीज़ हैं और दोनों ही मूवीज़ इंटरनेट पर हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। मैं इस मूवी को रेटिंग्स दूंगा सिक्स आउट ऑफ टेन। आपकी क्या रेटिंग्स हैं इस मूवी के बारे में वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, और आप नेक्स्ट किस मूवी का रिव्यू चाहते हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाऊंगा। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।